कई बार क्या होता है कि पीरियड के समय ये सारे काम को करने से महिलाओं का जो शरीर है, हेल्थ है, वो ख़राब होना शुरू हो जाता है और कहीं ना कहीं वो इनफर्टिलिटी का भी शिकार हो जाती हैं। अक्सर महिलाएं आज के ज़माने में ये गलतियां कर रही हैं और इस वजह से इनफर्टिलिटी के जो केसेस हैं वो, वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। सबसे पहले आप क्या करते हो, अगर आपके पीरियड के समय सबसे पहले आप क्या यूज़ करते हो तो पैड। वो जो पैड होता है, आजकल बहुत सारे नाम के पैड्स निकल गए हैं और उनकी क्वालिटी बिल्कुल बेकार हो गई है। इतने ज़्यादा बेकार हो गई हैं कि वो महिलाओं के हेल्थ से खिलवाड़ करना शुरू कर दे रही हैं। मतलब कि उसमें इतना ज़्यादा पॉलीथीन का यूज़ किया जाता है, प्लास्टिक का यूज़ किया जाता है, जिसके कारण गर्भाशय तक को इन्फेक्शन हो जाता है उस पॉलीथीन को यूज़ करने से, उस प्लास्टिक को पैड में यूज़ करने से। पैड्स जो भी बनाए जा रहे हैं उसमें प्लास्टिक की मात्रा ज़्यादा है और प्लास्टिक के उपयोग से आप जानते हो कि कितनी गंभीर बीमारियां हो रही हैं आजकल। तो पैड्स जो यूज़ होने चाहिए वो कॉटन के होने चाहिए, बिल्कुल प्योर कॉटन के। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप पहचान नहीं पा रही हैं या फिर आपको पैड्स नहीं यूज़ करने हैं तो फिर आप कॉटन के कपड़ों को यूज़ कर सकती हैं। कॉटन का कपड़ा बिल्कुल साफ़ होना चाहिए और कॉटन के कपड़ों को अगर आप फिर से रीयूज़ करते हो पीरियड्स में तो उसको बहुत अच्छे से साफ़ कर रखना चाहिए रीयूज़ करने के लिए। डिटॉल के पानी से धो, अच्छे से उसको सर्फ से धो, साबुन से धो, लेकिन उस कपड़े को पूरी तरीके से साफ़ रखना है अगर आपको रीयूज़ करना है उस कॉटन के कपड़े को। तो दूसरी चीज़ ये है कि जो पीरियड्स का टाइम होता है वो काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होता है, काफ़ी ज़्यादा आपको उस वक्त हेल्थ के ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ती है। तो जब आप टॉयलेट यूज़ करते हो तो टॉयलेट को यूज़ करने से पहले पीरियड्स के दिनों में एक बार टॉयलेट को ज़रूर साफ़ कर लो, पानी मार दो फ़र्श पे, टॉयलेट के फ़र्श पे, और उसके बाद उसको यूज़ करो। उससे क्या होगा, अगर आप नहीं करते हो ऐसा तो इन्फेक्शन लगने के चांसेस ज़्यादा हैं। जो भी टॉयलेट के सीट पे जर्म्स है वो प्राइवेट एरिया के माध्यम से गर्भाशय तक पहुंचते हैं और प्राइवेट एरिया को भी यूरिन इन्फेक्शन लग जाता है या प्राइवेट एरिया को भी इन्फेक्शन लग जाता है। तो इसलिए उसके जर्म्स को आपको साफ़ कर देना है टॉयलेट यूज़ करने से पहले। जब भी आप यूरिन कर रहे हो पीरियड्स के दिनों में तो आपको अपने प्राइवेट एरिया को पानी से वॉश करना है। कोई सोप को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है या फिर कोई वॉशेस को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल वार्म वाटर से आपको जितने बार भी आप टॉयलेट यूज़ करते हो तो आपको प्राइवेट एरिया को क्लीन करना है सिर्फ और सिर्फ पानी से। थर्ड चीज़ ये है कि पीरियड्स के दिनों में रिलेशन रखने से बचना चाहिए। इससे तो एक तो पहली बात ये कि काफ़ी पेनफुल होगा आपके लिए। दूसरी चीज़ ये कि अगर आप सोचते हो कि उन दिनों में बच्चेदानी का मुंह खुला होता है और conceive karne के चांसेस ज़्यादा हैं तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि पीरियड्स के दिनों में conceive नहीं हो सकते हैं। एंड थर्ड चीज़ ये कि इससे भी इन्फेक्शन लगने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो पीरियड्स के दिनों में आपको रिलेशन रखने से बचना चाहिए। नेक्स्ट ये कि पीरियड्स के दिनों में जो दो से तीन दिनों का वक्त होता है, पहले दिन से लेके तीसरे दिन तक हेयर वॉश करने से बचें। तो हेयर वॉश करने से उस वक्त आपका जो टेम्परेचर है वो ख़राब हो जाता है, बॉडी का टेम्परेचर, और जो नेचुरली बॉडी काम होते रहता है वो काम ना होके फिर और बॉडी के टेम्परेचर को प्रभावित करने से कई बार जो है यूट्रस क्लीन नहीं हो पाता है और पीरियड्स में स्पॉटिंग होने लगता है या पीरियड्स रुक जाता है, अच्छे से यूट्रस को क्लीन नहीं कर पाता है, इस वजह से आपके Ovulation में भी दिक्कत आती है। इसलिए हेयर वॉश करना है तो आप फोर्थ डे से कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।